Hello and welcome to hope Tushant Yadav. I hope you are in best of your health and spirit. आज है 1 दिसंबर 2022 और द हिंदू की न्यूज़पेपर में सबसे पहली हेडलाइन है GDP growth dips to 6.3% as manufacturing slides. ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ये न्यूज़ आर्टिकल में कुछ याद नहीं करना, नंबर्स याद नहीं करने, पर इसकी बैकवर्ड लिंकेज क्या हो सकते हैं। इसका बैकवर्ड लिंकेज है जीडीपी का कॉन्सेप्ट इटसेल्फ, कि भाई जीडीपी का ये तो पता होना चाहिए। जीडीपी पता होने के बाद हमें दूसरी चीज़ ये समझ में आनी चाहिए कि जीडीपी सिर्फ पता होने से कुछ नहीं होगा, जीडीपी का एनालिसिस करना होगा। ये जीडीपी है क्या, जीडीपी का मतलब क्या है? जीडीपी का एक्चुअल मतलब Economy है। Economy हम 5 ट्रिलियन डॉलर की Economy बनना चाहते हैं, यानी जीडीपी का साइज बड़ा करना चाहते हैं। तो जीडीपी समझ में आएगा तब वो फीलिंग आएगी कि साइज बड़ा क्यों करना चाहते हैं और Economy से हम अचीव क्या करेंगे। और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस आर्टिकल में है क्या। तो मैं पूरा कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस करके दिखाता हूं। ये, ये एक डेमो के रूप में है ताकि आप ये समझ पाए कि न्यूज़पेपर को कैसे अप्रोच करना है। तो मैं जीडीपी को आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं तो आप समझेंगे कि फीलिंग कैसे आएगी। देखिए, जीडीपी का फुल फॉर्म है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ग्रॉस का मतलब होता है एग्रीगेट। एग्रीगेट मतलब कुछ कुल मिलाकर, यानी अगर मैं कहूं कि मेरे घर में एक बिस्किट का पैकेट बन रहा है तो मैं ये बोलने लगूं कि पूरे देश में कितने बिस्किट के पैकेट बन रहे हैं, ये एग्रीगेट हुआ। मेरे घर में तो इंडिविजुअल चीज़ हो गई, पूरे कंट्री में कितना हुआ ये एग्रीगेट हो गया। डोमेस्टिक का मतलब है कि मैं अपने घर की बात कर रहा हूं, यानी मेरी कोई टेरिटरी होगी, मैं उस घर के अंदर की बात कर रहा हूं। और प्रोडक्ट का मतलब है यानी प्रोडक्शन की बात कर रहा हूं कि किसकी प्रोडक्शन की बात कर रहा हूं। ये तो गुड्स की प्रोडक्शन की बात कर रहा हूं, ये तो सर्विसेज की प्रोडक्शन की बात कर रहा हूं, क्योंकि प्रोडक्ट में दो चीजें आएंगी। यानी अगर जीडीपी के मतलब नाम में अगर मतलब ढूंढें तो कुछ ऐसा बोलना चाह रहा है कि घर की बाउंड्री के भीतर कितना गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन टोटल में करते हो तुम, ऐसा कुछ बोल रहा है। तो अगर मैं एग्जाम्पल से आपको समझाऊं ये बात कि मान लीजिए ये मेरा घर है और ये आगे सामने एक मेरी फील्ड है जहां पर मेरे पिताजी, यानी मान लीजिए कि मैं, मैं मेरे मॉम है, मेरे डैड है और मैं हूं। मैं जो है सर्विस देता हूं, टीचिंग सर्विस देता हूं, घर के अंदर बैठकर लैपटॉप खोलकर टीचिंग सर्विस देता हूं। मेरे मॉम एंड डैड फील्ड में लेट से पोटैटो प्रोड्यूस करते हैं, यानी मेरे मॉम एंड डैड्स गुड्स का प्रोडक्शन कर रहे हैं और मैं सर्विसेज दे रहा हूं। लेट से पूरे ईयर में मैं 6 लाख रुपीस की सर्विस देता हूं, यानी टीचिंग में मैंने जितनी भी सर्विस दी उस 6 लाख रुपीस की मेरे पास अर्निंग होती है। और मेरे मॉम एंड डैड अगर पोटैटो को you know cell करने जाएंगे, पहले प्रोड्यूस करेंगे, सेल करेंगे, लेट से उनको पूरे ईयर में 4 लाख की अर्निंग होती है। तो अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कि मेरे घर की अगर ये डोमेस्टिक टेरिटरी है तो इसके भीतर कुल, कुल, कुल कितना गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ है, तो आप क्या बोलेंगे सर, गुड्स का प्रोडक्शन 4 लाख एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन 6 लाख, आपका घर का पूरा प्रोडक्शन है 10 lakh rupees. This is called GDP of my house. मेरे घर की जीडीपी इतनी है। जीडीपी का मतलब क्या हुआ कि टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन आपने कितना किया डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर। तो ये एग्जाम्पल आपको समझना चाहिए, यानी एग्जाम्पल से आप ये समझे कि मेरे घर में पैसा कितना है, यही तो आपने समझा, समझिएगा इस चीज़ को। तो अगर मैं इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात करूँ, ये पूरा वर्ल्ड है, अगर ये इंडिया है तो इंडिया में किसान जो है गुड्स का प्रोडक्शन भी कर रहा होगा, यानी आलू भी निकल रहा होगा, टोमेटो भी प्रोड्यूस हो रहा होगा, और ना ही आपके बाल काट रहा होगा, टीचर आपको सर्विस दे रहा होगा, पढ़ा रहा होगा, एजुकेशन दे रहा होगा। दैट मीन्स कि हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है। अगर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है तो अगर मैं पूरी कंट्री में अपनी डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर ये काउंट कर लूं, इस डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर ये काउंट कर लूं कि कितना टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ है, तो जितना भी आएगा उससे मैं क्या बोलूंगा, gross domestic product. Why domestic? क्योंकि मैं टेरिटरी पर बहुत ध्यान दे रहा हूं, डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर होना चाहिए, और जो कुछ भी हो जाए, कौन कर रहा है हमें कोई मतलब नहीं, इंडियंस हो, फॉरनर्स हो, कोई भी हो, बस डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर होना चाहिए, वो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करना चाहिए। इसकी टोटल वैल्यू को हम काउंट कर लेंगे। ये गुड्स एंड सर्विसेज कैसे होते हैं? ये फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं। इसके अंदर जो डीप कॉन्सेप्ट है कि गुड्स एंड सर्विसेज में कैटेगरीज होती हैं, intermediate goods and services, capital goods and consumer goods. तो फाइनल गुड्स में consumer goods and capital goods आते हैं। तो जितना भी टोटल प्रोड्यूस होगा उसे हम भारत की जीडीपी कहेंगे। यानी क्या ये जीडीपी भारत की टोटल अर्निंग है, यानी भारत की टोटल वैल्यू कितनी क्रिएट कर रहा है। और किसी भी एक साल में, क्योंकि मैंने यहां पर आपको रेफरेंस क्या बोला था कि एक साल में मैं कितना टीचिंग से प्रोड्यूस कर रहा हूं, एक साल में पिताजी हमारे कितना you know आलू का प्रोडक्शन करके कितना पैसा ला रहे हैं, तो किसी एक ईयर में देखना पड़ेगा ना। वो ईयर हमारे लिए क्या है, अकाउंटिंग ईयर, फाइनेंशियल ईयर है। फाइनेंशियल ईयर मतलब बोले फर्स्ट अप्रैल से शुरू होता है एंड थर्टी फर्स्ट मार्च को खत्म होता है। तो एक फाइनेंशियल ईयर में भारत की डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर कितना गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करते हैं उसे जीडीपी कहते हैं। All the total value of all the final goods and services produced in a domestic territory of an economy in a given accounting year is called gross domestic product. I hope कि आप जीडीपी का कॉन्सेप्ट समझ गए, और जीडीपी के कॉन्सेप्ट से आप ये समझ गए कि जीडीपी इज नथिंग, एक साल में भारत ने, अगर इंडिया की बात कर रहे हैं, टोटल कुल कितना अर्निंग की है, कितना वैल्यू क्रिएट की है, वैल्यू क्रिएशन कितना हुआ है। And value creation is nothing but economy. अभी दस लाख रुपए मेरे घर में आया था, तो अगर दस लाख की जगह एक करोड़ आता तो मेरा घर ज़्यादा पावरफुल होता। समझ रहे हैं आप? Economy is empowerment, इसलिए जीडीपी इतना इंपॉर्टेंट है। फीलिंग आनी चाहिए साहब इसमें। अगर इकोनॉमी हम जीडीपी ला रहे हैं तो बनाने का मतलब क्या? अगर हम फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी करना चाहते हैं तो करना क्या चाहते हैं? अपने आप को एम्पावर करना चाहते हैं। मैं दस लाख रुपए पर सीमित नहीं रहना चाहता अपने घर की अर्निंग को, मैं एक करोड़ तक प-, पहुंचाना चाहता हूं। उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, वैल्यू क्रिएशन करना पड़ेगा और ढेर सारी फील्ड को अक्वायर करना पड़ेगा और ढेर सारा प्रोडक्शन करना पड़ेगा। इंडिया के केस में तो फील्ड एक्वायर नहीं कर सकते, चाइना को ज़्यादा जाकर एक्वायर तो कर नहीं सकते, यानी हमारी जो टेरिटरी है उसके भीतर हमें अपना एफिशिएंसी बढ़ानी होगी, हमें और ढेर सारी चीज़ों का, टेक्नोलॉजी का प्रयोग करना पड़ेगा ताकि हमारा प्रोडक्शन बढ़ सके।
तो जीडीपी को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट बहुत ढेर सारे इनिशिएटिव ले रही है, like production linked incentive scheme. Government बोल रही है कि अगर तुमने प्रोडक्शन ज़्यादा किया तो तुमको हम इंसेंटिव देंगे, जितना ज़्यादा प्रोडक्शन आप करेंगे। ये तो वही बात हो गई कि अगर आप रोज आठ घंटे पढ़ते हैं, मैंने आपसे बोल दिया कि रोज दो घंटे एक्स्ट्रा पढ़ोगे तो मैं हर दो घंटे के आपको दो हज़ार रुपये दूंगा, आपको इंसेंटिव मिल रहा है साहब, तो दो घंटे आप, आप और ज़्यादा पढ़ेंगे। ये बात हुई। तो जीडीपी इज नथिंग, पूरे कंट्री के भीतर, डोमेस्टिक टेरिटरी के भीतर जितना गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन आपने किया। तो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करता कौन होगा? तीन सेक्टर होंगे, एक एग्रीकल्चर होता होगा, एक इंडस्ट्री होता होगा, एक सर्विस सेक्टर हो गया, और कोई सेक्टर तो नहीं होगा साहब। तो ये तीन सेक्टर मिलकर पूरे जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कर रहे होंगे। एग्रीकल्चर में फार्मर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रहा होगा, इंडस्ट्री में माइनिंग हो रही होगी, मैन्युफैक्चरिंग हो रही होगी, electricity, gas, you know, water supply, other utility services का प्रोडक्शन हो रहा होगा, कंस्ट्रक्शन हो रहा होगा। सर्विसेज में कैसे? अरे trade, hotel, transport, communication services, ये सब है ना, financial, real estate, professional services, public administration, defence, other services, ये सब हो रहा होगा। और यही सब मिलकर जीडीपी को क्रिएट भी कर रहे होंगे। अब यहाँ पर बात समझिएगा, हमारा एग्रीकल्चर, अगर हमारी जीडीपी सौ रुपए की है, मान लेते हैं किसी ईयर में जीडीपी सौ रुपए की आई, उसमें 18.8 रुपीस एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूट करता है, उसमें 28.2 रुपीस इंडस्ट्री कंट्रीब्यूट करता है, एंड उसमें 53 रुपीस सर्विस सेक्टर कंट्रीब्यूट करता है। यानी हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है? सर्विस सेक्टर का सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। अब यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा कि हम क्यों ये कह रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और by the way news article ये बोलता है कि क्वार्टर टू में हमारा मैन्युफैक्चरिंग एंड माइनिंग 2.8% से डिप हुआ है एंड 4.3% से डिप हुआ है। डिप होने का मतलब है कि नीचे चला गया है, इतने परसेंट से नीचे चला गया है। अगर वो डिप हुआ है यानी हमारी मैन्युफैक्चरिंग अभी बूस्ट नहीं हो रही है, थोड़ा सा प्रॉब्लम है अभी। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग पर इतनी बातें क्यों होती हैं आजकल, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि साहब आज तक भी जो भी ग्लोबल लीडर बना है, जो भी ग्लोबल लीडर बना है, सुपर पावर बना है, उसकी जो कोर है वो मैन्युफैक्चरिंग है। अगर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 1.0 आया तो यूके जो है अगर वर्ल्ड पावर बना, बोलते हैं कि ब्रिटिश साम्राज्य का सूर्य कभी अस्त नहीं होता कहीं पर भी पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि उसकी हर जगह you know टेरिटरी है, तो उस पर कभी सूर्य अस्त ही नहीं होता। Sun never sets on the British empire. क्यों? क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग इंपावर्ड है। तो अगर आप शेयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग देखें सेवनटीन फिफ्टीज में, एक समय पर साहब हम ग्लोबल पावर थे, इंडिया 25% ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग में कंट्रीब्यूट करता था। ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग में यानी पूरे वर्ल्ड में जितनी मैन्युफैक्चरिंग है उसमें 25% India, China 33%, 2% United Kingdom and 0.1% US. अब यहां पर समझने वाली बात यह है, बारीकी है कि अगर आप समझो तो हम ग्लोबल पावर रह चुके हैं साहब। आज तो हम ग्लोबल पावर एस्पिरेशन है हमें कि हमें ग्लोबल पावर अचीव करनी है, हम you know सुपर पावर बनना चाहते हैं, इंडिया विश्व गुरु बनना चाहता है, लेकिन हम विश्व गुरु रह चुके हैं साहब। हमारा जीडीपी का कॉन्ट्र, आप देखिए, आपने मैनु-, पूरी ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग में हम 25% कंट्रीब्यूट करते थे।
इसीलिए इंडिया 1750s के दौरान पर सोने की चिड़िया कहलाती थी। क्यों? क्योंकि हम ग्लोबल पावर थे। लेकिन जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आया, 100 साल की कहानी देखिए, उसके बाद 20% किसका है? यूके का। अगर यूके ने अपना मैन्युफैक्चरिंग बूस्ट कर लिया तो फिर उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या हुई? ग्लोबल लीडर यूके बन गया। नाइनटी, नाइनटीन हंड्रेड में 19% एंड यहाँ पर ग्रो, कौन ग्रो हो रहा है धीरे धीरे? यूएस ग्रो हो रहा है। यूएस आइसोलेशन में काम कर रहा है, अपना, अपना हर चीज़ स्ट्रॉन्ग कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट कर रहा है। 24% जो कंट्रीब्यूशन था वो यूएस का था। एंड नाइनटीन नाइन्टीज़ में देखिए 23% जो है यूएस का कंट्रीब्यूशन है एंड 2020 में चाइना और यूएस ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं, चाइना एंड यूएस। तो नाइनटीन नाइन्टीज़ के दौरान कौन सुपर पावर था? यूएस सुपर पावर था। आज दो, जब आज हम इस समय पर बैठे हैं, ये मल्टीपोलर वर्ल्ड पे बैठे हैं, यहाँ पर कोई सुपर पावर नहीं है एक्चुअल में, यहाँ पर मल्टीपोलर है, एक पोल नहीं है कि एक पोल एक सुपर पावर है, ना ही दो पोल हैं कि यूएस एंड रशिया है जैसा कि कोल्ड वॉर पीरियड में होता, मल्टीपोलर वर्ल्ड है। चाइना 23%, क्यों चाइना आज you know बोलते हैं हर चीज़ मेड इन चाइना, मैन्युफैक्चरिंग पर ध्यान दिया साहब, 23% एंड 17% जो है यूएस का है। इसलिए इंडिया जो है मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करना चाहता है। इसलिए इंडिया कह रहा है कि मेरा भी ग्लोबल पावर एस्पिरेशन है, मुझे भी बनना है विश्वगुरु। विश्वगुरु हम कैसे बनेंगे? अपनी मैन्युफैक्चरिंग को थ्रस्ट देकर, क्योंकि जब प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तभी तो हम डोमेस्टिक सप्लाई चेन से सबको हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकेंगे और ग्लोबल सप्लाई चेन का पार्ट बनकर हम एक्सपोर्ट्स को बढ़ा पाएंगे। जब हमारे एक्सपोर्ट्स बनेंगे तो दुनिया हमारे पर डिपेंडेंट होगी, ना कि हम दुनिया पर डिपेंडेंट होंगे। याद रखिए साहब, जब भी आप किसी के ऊपर डिपेंडेंट हैं यानी आप कमज़ोर हैं, आपके ऊपर कोई डिपेंडेंट है यानी वो कमज़ोर है। That's all from my side. I hope कि आप समझ गए कि जीडीपी का असली मतलब क्या है। ये न्यूज़ आर्टिकल में कुछ नहीं है साहब, है ना, इसमें कुछ नहीं है। समझाना ये है कि ये न्यूज़ आर्टिकल में इंपॉर्टेंस क्या है और हम क्यों ऐसा बार बार बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग की। अब बहुत ढेर सारे आर्टिकल देखेंगे जहां पर ये मैन्युफैक्चरिंग की, ये सब कुछ मैंने अपने कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स में पढ़ा रखा है। कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स ऑफ Economy एक ऐसा कोर्स जो कि आपकी वैल्यू में इतना एडिशन करेगा, मैं सच बता रहा हूं कि आप दो महीने बाद जब आप सारे लेक्चर्स कर लोगे तब आपको समझ में आएगा कि आपके जज्बात बदल गए हैं, हालात बदल गए हैं, आपका माइंडसेट चेंज हो गया। क्योंकि पढ़ने का तरीका चेंज करना पड़ेगा साहब, आपको अपना माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वही माइंडसेट से आप पढ़ते रहे तो प्रॉब्लम यह है कि आप फिर से वही गलती करोगे जो हर बार आप वो गलती करते हो। सब, सब कुछ जीडीपी देखते हैं, सब कोई जीडीपी देखता है, लेकिन फीलिंग लेना पड़ेगा। हर कोई कॉन्सेप्ट पढ़ता है लेकिन उसकी फीलिंग जनरेट करनी पड़ेगी, क्योंकि ऑन the spot अगर आपको आंसर अच्छे लिखने हैं तो आपके पॉइंट्स ऑटोमेटिकली आपका ब्रेन कलेक्ट करके आपको देगा अगर आपने सही ढंग से उनको अप्रोच किया। इस कोर्स में आपको सब कुछ मिलेगा जो भी जी एस थ्री सिलेबस में Economy में मेंशन है, आपको हर एक टॉपिक मिलेगा। रिकॉर्डेड लेक्चर हैं, पहले दो लेक्चर मैं लाइव भी लूंगा, उसके बाद सारे रिकॉर्डेड लेक्चर हैं। लेटेस्ट रिकॉर्डेड लेक्चर हैं जो लाइव बैच अभी मैंने किया था उसके रिकॉर्डेड लेक्चर हैं।
ऑल करंट अफेयर कवर है, कंटेम्प्रेरी इश्यूज कवर है, बजट इकोनॉमिक सर्वे पहले वाला, आगे आने वाला जो अभी आया भी नहीं है वो भी मैं कवर करवाऊंगा। पीवाईक्यू का एनालिसिस करवाया है, आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग सिखाई है साहब, प्रिपरेशन को स्ट्रक्चर्ड बनाया है एकदम, और आपकी पर्सनालिटी में एनहांसमेंट हो, आपको एनालिसिस की पावर दी है, इंटीग्रेशन कैसे करना है, इंटरकनेक्ट कैसे करना है, एनालाइज कैसे करना है चीज़ों को, ये पावर मैंने आपको वाकई में दी है। जिन्होंने किया है उनके मैं फीडबैक डाल रहा हूँ, आप फीडबैक दे, देख सकते हैं। मैं किसी को खरीद नहीं सकते भाई फीडबैक में, लोगों से बेस्ट वो अपना फीडबैक देते हैं क्योंकि उनको जो अच्छा लगा वो बताते हैं। आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं, विश्वास कर सकते हैं। आपको दो महीने बाद पता चलेगा कि आपने पहली बार अगर आपसे किसी ने बोला होगा कि ट्रस्ट करिए और आपका डिसीजन टर्न आउट सही हुआ है। कोशिश मैं यही करूंगा कि आपके हर एक डाउट को रिजॉल्व करूं, कोई भी डाउट आपके अंदर ना रहे। इस कोर्स के बाद आप, आप कुछ ऐसा करो कि आपको Economy ऐसा लगने लगे, Economy हर जगह है, आ-, आप, आपको Economy फील होने लगेगी साहब। और Economy एक, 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 एक ऐसा सब्जेक्ट जो आपको डेमो के रूप में लिखेगा, दिखेगा, जो कि बाकी सब्जेक्ट को पढ़ने में मदद करेगा। क्योंकि Economy, polity is the guardian of economy, economy चलाने वाली पॉलिटी है। तो अगर आप Economy समझेंगे तो पॉलिटी जो चला रही है उसके बारे में आप बेहतर समझ पाएंगे। आपने वही पढ़ रखा होगा सब कुछ, लेकिन आपको नया डायमेंशन, नया कॉम्प्रिहेंसिवनेस अपने आप दिखने लगेगा। ये कोर्स के नाम में कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है, इसके सोल में कॉम्प्रिहेंसिवनेस है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं प्लीज़ जल्दी ज्वाइन कर लें, है ना। अभी इसका प्राइस जो है सेवन ट्रिपल नाइन है, अभी फोर सीट्स आर लेफ्ट, जल्दी से फिलअप कर लीजिए आप। मैं, मैं तो आपसे यू नो रिक्वेस्ट भी करूंगा इस बात के लिए कि आप कर लीजिए, आपका डिसीजन पक्का सही होगा, इस बात की गारंटी मैं लेता हूं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, नमस्ते, जय हिंद।